हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy चैनल पे, which is a part of Unacademy. A very very good morning to all, a very good morning, good morning. चलिए तो करते हैं अपने आज की क्लास की शुरुआत और देखते हैं कि आज सुबह तक की कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, very good morning Samrat, Chiranjeevi, Amar, Mausami, Akanshi. अच्छा, एक स्टूडेंट है जो कि पौने सात बजे से एक ही मैसेज चल रहा है बिहार के लिए। तो बेटा बिहार के लिए कोई एक्स्ट्रा क्लास की जरूरत नहीं है। सिक्स मंथ का current affairs अभी मैंने एक तारीख को पढ़ाया है और उससे पहले का भी छह महीने का जो current affairs है उसका रिवीजन मान लो। ये हो गया तुम्हारा current affairs. जीके का जो है, एक काम करो, मेरे प्रोफाइल पे जाओ, बिहार जीके का क्लास पढ़ाया है, या टेलीग्राम पे जाके उसका लिंक निकाल के पढ़ लो, कहानी खत्म। एक्स्ट्रा कुछ नहीं पढ़ना है। अभी जो इतने दिन से आपको इतने सारे मॉक करा रहे हैं, नहीं पढ़े हैं तो उसके लिए कुछ हो नहीं सकता। अगर समय है तो उसको पढ़ लीजिए, दैट्स इट। एक्स्ट्रा का कोई मतलब नहीं होता बेटा, सिलेबस वही होता है। अभी आप में से ही एक स्टूडेंट गौरव, उनका भी यूपी, सॉरी यूपी कह रहे हैं, बिहार एसआई में हुआ था। फिर एक और स्टूडेंट था, उसका सिलेक्शन बिहार का पीएससी में हुआ था। तो इनके लिए कोई अलग से क्लास नहीं होता बेटा, वो सेम चीज होती है, वही कंटेंट होता है, वही आपका सिलेबस होता है। ठीक है, चलिए very good morning Roshan, Hare Krishna, Vikas, Vishal, Tanu, Manu Bengali, Gulshan, Sabir, Sadaf, very good morning. So एक बार इसे क्लास के लिंक को शेयर कर दीजिएगा so that rest of the student can also join the class. देखते हैं आज हमारा सेशन कहाँ से शुरू होता है और आज का स्पेशल क्लास जो है वो क्या रहने वाला है। तो आज हम शुरुआत करेंगे चाइना से। चाइना से चलते चलते हम लोग बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर के बारे में और एंड अप करेंगे वन लाइनर न्यूज के साथ में, जिसके अंदर यूपी को भी एक अवार्ड मिला है, वो भी हम यहाँ पे जानेंगे। बाकी आपका जो आज का स्पेशल क्लास है उसके बारे में भी आपको बता देते हैं। कल की क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था क्या, आ, ये आपका ज्योग्राफी के सेक्शन में एटमॉस्फेरिक लेयर पढ़ाई थी। कल के क्लास में मजा आया था, पहले ये तो बताना। इट्स मी, ओके, बहुत बढ़िया। हाँ जी, कल का क्लास हमने पढ़ा था शाम को चार बजे, बट आज जो आपका स्पेशल क्लास होगा साइक्लोन एंड मानसून वाला, ये क्लास आपका आज सुबह होगा साढ़े आठ बजे। क्यों? क्योंकि आज यहाँ पर है प्रोग्राम सोसाइटी में, है ना, तो फिर शाम के टाइम ना म्यूजिक बजेगा, फिर ढिंचक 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 म्यूजिक ही सुन पाओगे, पढ़ पाओगे नहीं। ऑलराइट, तो ये क्लास मैंने आज सुबह लगाया है, साढ़े आठ बजे ये रहेगा। इसमें हम लोग ये टॉपिक पढ़ेंगे और फिर इसके क्वेश्चंस को करेंगे। अगर टॉपिक पूरा खत्म हो गया वेल एंड गुड, नहीं खत्म हुआ तो इसको हम लोग कल कवर करके खत्म करेंगे सवालों के साथ। ठीक है, सो ये आपका थ्योरी प्लस क्वेश्चन का बैच चल रहा है स्पेशल क्लासेस में, इसके मत किया करिए, जरूरी होते हैं। ठीक है, चलो भाई आते हैं आज के थॉट ऑफ द डे पे। चुनौतियां कभी भी हमें कमजोर बनाने के लिए पैदा नहीं होती, बल्कि ये मजबूत और कठोर बनाने के लिए पैदा होती है। बिल्कुल सही बात है। कल mts का पेपर देकर आए होगे, आहा वाह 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 वाह, है ना, ऐसे ही वाला फील आ रहा होगा। बट ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में मत आ जाएं वो बच्चे जिनका पेपर अभी आगे लगा हुआ है। मैं बार बार बोल रही हूँ कि पेपर का स्टैंडर्ड जो है वो अभी बढ़ना शुरू हो जाएगा। ये वैसे ही स्टैंडर्ड होता है जैसे कि मेरे क्लासेस के क्वेश्चन पहले शुरुआत के दिनों में बहुत इजी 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 वाले and then they are high level, तो वैसा वाला होगा, ठीक है। So all good to go. Yogendra, cutie, Tanu, Tudu, it's me, मेरा एनटीपीसी में हो गया, लेखपाल में भी हो गया, बहुत बढ़िया बेटा, मिठाई ना आई, हाँ चलो ऑल राइट। सो आइए let's begin the session. Himanshu, Vikas, very good morning. Gati, Chakresh, good morning to all. Suprabhat, Shubhi, good morning. एक सेकेंड, क्वेश्चन कैसे भेजें बेटा? टेलीग्राम पे जाइए। आरती, एक सेकेंड एक सेकेंड, कहाँ चला गया? लेखपाल में हुआ है, अब मैं कौन से एग्जाम की तैयारी करूं? बड़े नालायक हो, दो पेपर तुम्हारे <laughs> निकल चुके हैं, सिलेक्शन हो चुका है, कह रहा अब मैं कौन से पेपर की तैयारी करूं? पहले इन दोनों पेपर की मिठाई जरा सबको खिलाओ, उसके बाद में अब तुम स्टेट पीएससी की तैयारी करो, ठीक है। चलिए लेट्स बिगिन द सेशन, करते हैं क्लास की शुरुआत। मैंने आपको क्वेश्चन दिया था, काफी सारे बच्चों ने आंसर किया है, बहुत बढ़िया। चलिए पहली न्यूज जो कि जुड़ी हुई है किसके साथ में? चाइना के साथ में। तो ऑब्वियस सी बात है किसी प्लैनेट के बारे में बात करने वाले होंगे, तो आइए जरा बात करते हैं। सवाल कहा जा रहा है कि ये बताइए, इसमें से मार्स के ऊपर एक रोवर भेजा गया है और उस रोवर ने ये पता किया है कि मार्स के ऊपर क्या है, सैंड ड्यून्स हैं। सैंड ड्यून्स क्या होते हैं? रेत के टीले होते हैं। जैसे आप राजस्थान में देखते हैं तो राजस्थान में भी आपको सैंड ड्यून्स देखने को मिलते हैं, राइट। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा चाइना। अगर हम मार्स की बात कर रहे हैं तो इंडिया का जो मिशन है वो आप सभी लोग जानते हैं, ये वाला मिशन हो जाएगा इंडिया का। इसके अलावा आप देखेंगे तो यूएसए का भी मिशन आपको देखने को मिलता है, कहाँ पे? मार्स के ऊपर, जिसका नाम क्या है? इनग्यूनिटी। क्या नाम है? इनग्यूनिटी। और ये भी क्या है? ये भी एक रोवर है। इसी रोवर ने अभी हाल ही में एक रिकॉर्ड भी बनाया था, सबसे ज्यादा ऊंची उड़ान उसने भरी थी। तो इनग्यूनिटी हो गया किसका? नासा का। इंडिया का क्या हो गया? एमओएम हो गया। अब यहाँ पे पॉइंट आया इसके बारे में, बहुत ध्यान से सुनना, बड़ी इंटरेस्टिंग न्यूज है, मजा आ जाएगा। सुनो, मार्स, मार्स जो है हम सभी लोग जानते हैं कि इसे हम रेड प्लैनेट के नाम से जानते हैं। और ये जो रेड प्लैनेट है ये रेड क्यों है? क्योंकि इसके ऊपर जो सॉइल पाई जाती है उसमें कहा जाता है कि आयरन ऑक्साइड की प्रेजेंस है। तो ये जो आयरन ऑक्साइड है इसी की वजह से क्या है, इसी की वजह से इसकी जो मिट्टी है वो कैसी है, लाल है। अब एक समय पर यहाँ पे एक मैदानी क्षेत्र पाया गया था, कहाँ पे? मार्स के एरिया के ऊपर। मार्स पे जो ये प्लेन का एरिया पाया गया था उसका नाम क्या था? उटोपिया। क्या नाम था?
उटोपिया, ये इसका नाम रखा गया था। अब ये जो उटोपिया है ये पूरा का पूरा क्या था, मैदानी क्षेत्र था। अब इसी के ऊपर, इसी के ऊपर चाइना का एक रोवर चल रहा था। क्या चल रहा था? चाइना का एक रोवर चल रहा था। चाइना ने once upon a time in history अपना एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया था। 2020 में छह पहिए वाला रोवर जो था वो भेजा गया था। ये जो रोवर भेजा गया था इसका नाम क्या था? जुरोंग। क्या नाम था इसका? जुरोंग इसका नाम था। कितने पहिए थे भैया यहाँ पे? इसके छह पहिए थे। अब ये जो रोवर है, जब ये रोवर 2020 में भेजा गया था तो ये पहुंचा कब था? 2021 में पहुंचा था और ये लैंड कर गया था सेफली। पॉइंट सुन रहे हैं, क्या कर गया था? लैंड कर गया था सेफली। अब ये जो लैंड किया था सेफली, तो इसका मतलब ये है कि अब पूरे उसके ऊपर ये टहलेगा, टहलेगा तो वहां पे क्या करेगा, कुछ ना कुछ पता लगाएगा। तो जब इसने टहलना शुरू किया तो अब इसको पता चला कि यहाँ पे मार्टियन सैंड ड्यून है। अब ये मत कहना कि मैम ये मार्टियन क्या है, ठीक है, सुनिएगा। सैंड ड्यून्स हैं यानी कि रेत के टीले हैं, कहाँ पर? इस प्लेन के ऊपर। लेकिन हमने यहाँ पे मार्टियन शब्द का इस्तेमाल क्यों किया? वो शब्द का इस्तेमाल हमने इसलिए किया क्योंकि once upon a time in history, एक समय की बात है, नासा ने नासा ने 1970 में ही ये पता लगा लिया था कि इसके ऊपर सैंड ड्यून्स हैं। टन टन। तो ये अपने आप को बहुत बड़ा हीरो समझ रहे हैं। इनका कहना ये है कि I am the first one, मैं सबसे पहला हूं जिसने ये पता लगाया है कि इसके ऊपर सैंड ड्यून्स हैं। लेकिन ये जो काम है, ये काम तो नासा का जो मिशन था मार्टियन, उसने बहुत पहले ही कर लिया था। उसने बहुत पहले ही कहा था कि इसके ऊपर क्या होगा, इसके ऊपर रेत के टीले पाए जाएंगे। ठीक, वो बात अलग है कि इनको कंफर्मेशन नहीं था। और ये भी यहाँ पे चाइना क्या कह रहा है, I am so confirm. China कह रहा है अरे मुझे पूरा का पूरा यकीन है कि इसके ऊपर ऐसा है। अब इनसे कोई पूछो तो कि भैया आपको यकीन कैसे? सुनिए इन्होंने कैसे कहा कि मुझे पूरा यकीन है। इन्होंने कहा कि हमारा जो ये रोवर है इसमें जो वो पहिए लगे हुए थे, पहिए धीरे धीरे चलते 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 ब्लॉक हो गए हैं। तो इन्होंने सोचा कि अगर पहिए ब्लॉक हो गए इसका मतलब ये है कि उसमें कुछ फंस गया है। अब अगर उसमें कुछ फंस गया है, आपने देखा होगा कि जब अगर आप लोग मोरंग के ऊपर या बालू के ऊपर गाड़ी को चलाने का ट्राई करते हैं तो गाड़ी स्लिप हो जाती है, फिसल जाती है, राइट। तो इन्होंने बोला कि इसके ये जो रोवर है इसके जो पहिए हैं वो ब्लॉक हो गए, तो हमें ऐसा लगता है कि यहाँ पे हमारा जो रोवर है वो काम करना बंद कर रहा है। क्यों काम करना बंद कर रहा है? क्योंकि उसमें क्या फंस गई है, ये सैंड फंस गई है।
हाय रे चाइना, ठीक है। तो ये इन्होंने यहाँ पे बोला है, अपने काम का जो है उतना यहाँ पे जान लो, वो ये है कि इनका जो रोवर है उसका नाम क्या है, इन्होंने कब उसको भेजा था, उसके बाद में कब पहुँचा था। नासा ने इस चीज का कंफर्मेशन तो नहीं, लेकिन हाँ बताया था कब, 1917 में बताया था। इसके <laughs> अलावा अगर आप देखेंगे तो जब हम मार्स की बात करते हैं तो यहाँ पे आयरन ऑक्साइड पाया जाता है, जिसकी वजह से इसकी जो सॉइल है वो आपको रेड कलर की देखने को मिलती है। नासा का जो प्रोजेक्ट है उसका नाम है इनग्यूनिटी, जो कि यहाँ पे आपको एज अ रोवर देखने को मिलेगा। ये जो पर्टिकुलर जगह है जो मैंने आपको ये प्लेन बताया है, ये माना जाता है करीबन 1.4 मिलियन ईयर्स पुराना है, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि ये 1.4 मिलियन ईयर्स पुराना है। क्या ये जो प्लेन का एरिया मैंने आपको अभी बताया, ये इथोपिया, ठीक है, ये ध्यान रखना। चलिए, ओहो निपन, कोई बात नहीं बच्चा, अभी एक बार फिर से आपके लिए अपॉर्चुनिटीज आएँगी, इस बार और अच्छी तरीके से पढ़ाई करना। ऑलराइट, चलिए, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने इस चीज को कंफर्म किया हुआ है। अब चलो ठीक है, China's Mars rover find signs of the recent water in sand dunes, and इन्होंने ये भी बोला हुआ है कि ये जो सैंड ड्यून्स हैं, ये जो रेत के टीले हैं, ये इनका रोवर रहा, ये जो रेत के टीले हैं, ऐसा माना जा रहा है कि यहाँ पे एक समय पे पानी भी रहा होगा। अब देखते हैं भैया यहाँ पे क्या है क्या नहीं है। चलो, तो ये तो था इसके बारे में। अब बताइए, मून टू मार्स मिशन के लिए अभी हाल ही में नासा ने किसका अपॉइंटमेंट किया हुआ है? तो ये अपॉइंटमेंट हो जाएगा अमित क्षत्री जी का अपॉइंटमेंट किया गया। अगला है आर्टेमिस मिशन। आर्टेमिस मिशन जो है ये जाएगा किसके ऊपर? मून के ऊपर। किसके ऊपर? मून के ऊपर, जिसमें क्या होगा, एस्ट्रोनॉट्स को भेजा जाएगा। कितने एस्ट्रोनॉट्स होंगे? चार होंगे। कौन इसको भेजेगा? तो नासा के द्वारा इसको भेजा जाएगा। अगला है राशिद रोवर, ये कहाँ गया? ये गया मून के ऊपर। अगर आपसे पूछा जाता है होप मिशन, होप मिशन, तो ये होप मिशन कहाँ जाएगा? मार्स के ऊपर। किसका हो जाएगा? यूएई का हो जाएगा। अगला है जूस, ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है जुपिटर के लिए। ये कौन लॉन्च कर रहा है? यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा इसको लॉन्च किया जाएगा। अगला है लूसी मिशन। लूसी मिशन किसके लिए है? एस्टेरॉइड्स के लिए है। किसके लिए? एस्टेरॉइड्स के लिए। किसका मिशन है? नासा का मिशन है। ओके, अगला क्या है? डिंग लेरन। ये व्यक्ति है, ये कोई प्रोजेक्ट नहीं है प्लीज, ये एक पर्सन है, ये एक व्यक्ति का नाम लिखा हुआ है। आइए इनके बारे में जान लेते हैं। ये जो यहाँ पे नाम लिखा हुआ है, ये नाम है डिंग लेरन, इनके बारे में जान लेते हैं। ये जो डिंग भैया हैं, ये चाइना से बिलोंग करते हैं और ये चेस प्लेयर हैं। ये कौन है? चेस प्लेयर हैं। इनका नाम यहाँ पे मैंने इसलिए इंक्लूड किया हुआ है क्योंकि ये बन चुके हैं वर्ल्ड चैंपियन। अब तक आप देखते हैं, कल के पेपर में भी पूछा गया था मैग्नस कार्लसन के बारे में, जो कि चेस चैंपियन रह चुके हैं, नॉर्वे से बिलोंग करते हैं और करीबन दस बार दस बार ये वर्ल्ड चैंपियन के रूप में जाने जा चुके हैं। लेकिन अब क्या हुआ, एक टूर्नामेंट हुआ और उस टूर्नामेंट में इस बार वर्ल्ड चैंपियन कौन बना है? डिंग भैया। कौन बने हैं? डिंग भैया यहाँ पे इस बार चैंपियन बन चुके हैं। कौन से नंबर के चैंपियन है ये? सेवनटीन्थ नंबर के चैंपियन है। कौन से नंबर के चैंपियन है? सेवनटीन्थ नंबर के चैंपियन है। ठीक है, ये मत समझ लेना कि यहाँ पर कुछ और चल रहा है, है ना। ये मिशन का नाम नहीं था, ये इंसान का नाम था। इंटरनेशनल चेस डे 20 अगस्त को होता है। बिल्कुल सही जवाब। चलिए अब आते हैं दूसरे न्यूज की तरफ, जो कि मिला है एक अवार्ड। आइए सवाल कहा जा रहा है कि आप ये बताइए इनमें से कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जो कि संस्कृत स्कॉलर हैं जिनको अभी हाल ही में ब्रिटेन के द्वारा एक ऑनरी अवार्ड दिया गया है। अवार्ड का नाम है एमबीई अवार्ड। आपको बताना है इनका नाम क्या है। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? डॉक्टर एम एन नंद कुमार। क्या है? हाँ, तुमको लगा मिशन है, अरे भैया चलो आप जानते हैं भैया हो क्या रहा है। जब से एलिजाबेथ टू गई हैं उसके बाद में से अवार्ड ही अवार्ड दिए जा रहे हैं, है ना। तो यहाँ पे किंग कौन है? चार्ल्स है। कौन है? चार्ल्स थ्री यहाँ पे किंग है। अगर हम पीएम की बात करें तो कौन हो जाएंगे? ऋषि सुनक यहाँ पे पीएम है। जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन करके बताइए कि ऋषि सुनक जी को हमारे पीएम के द्वारा आर्ट से जुड़ा हुआ ऐसा कौन सा गिफ्ट था जो अभी हाल ही में दिया गया और उसको जीआई टैग भी मिल चुका है। वो पेंटिंग का नाम कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, ठीक है, जल्दी बताओ। तो अब इन्होंने क्या किया है, एक अवार्ड दिया है। ये जो अवार्ड है क्या नाम है इसका? Member of order of British Empire. क्या है? Member of order order of British Empire. ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म है। अब ये जो अवार्ड है, ये अवार्ड क्यों दिया जाता है? तो ये अवार्ड उस व्यक्ति को दिया जाता है जिसने इंडिया और ब्रिटेन के रिलेशंस को बेहतर बनाने का काम किया हो। कौन से फील्ड में काम किया हो? आर्ट एंड कल्चर के फील्ड में काम किया हो। साथ ही साथ में बढ़ावा किसको दिया है? आर्ट एंड कल्चर को बढ़ावा दिया। किसका आर्ट एंड कल्चर? इंडिया का। कहाँ पर बढ़ावा दिया है? ब्रिटेन के अंदर बढ़ावा दिया, उसको ये अवार्ड से नवाजा जाता है। हाँ भाई, क्या नाम था? बसौली पेंटिंग रॉन्ग। माता दी पचेदी, ओह क्या नाम था? माता दी पचेरी। अभी हाल ही में इसको जीआई टैग मिला है एंड ये गिफ्ट की गई थी ऋषि सुनक जी को। ऑलराइट, तो यहाँ पर क्या होता है, आर्ट एंड कल्चर के फील्ड में ये अवार्ड दिया जाता है। ब्रिटेन ये अवार्ड देता है, उस व्यक्ति को दिया जाएगा जिसने ब्रिटेन के अंदर इंडिया के आर्ट एंड कल्चर को बढ़ावा देने का काम किया। तो ये अवार्ड किसके नाम पे गया है? तो ये अवार्ड आप देख पाएंगे यहाँ पर, ये अवार्ड गया है एम एन नंद कुमार जी के नाम पे। इनका नाम किसके साथ जुड़ा हुआ है? ये हैं संस्कृत स्कॉलर। क्या है ये? ये हैं संस्कृत स्कॉलर। ये अवार्ड जो है ये इनको दिया गया, तो ये काहे से जुड़े हुए? भारतीय विद्या भवन सेंटर, भारतीय विद्या भवन सेंटर जो कि कहाँ पर है? लंदन के अंदर आपको देखने को मिलता है। उसके साथ में इनका जो नाम है वो जुड़ा हुआ है। बेसिकली ये कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं? तो अगर आपसे स्टेट पूछी जाएगी तो कर्नाटका से बिलोंग करते हैं। कहाँ से? कर्नाटका से ये बिलोंग करते हैं। ये जो पर्टिकुलर अवार्ड है ये यूके का थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। ये यूके का कौन से नंबर का अवार्ड है? थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। चलो ये तो बात हो गई इसके बारे में कि ये अवार्ड दिया गया। आ, कहीं पे तो जगह मिल जाए। हाँ, अब यहीं पे जरा देखो, अभी हाल ही में रतन टाटा जी को भी अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये अवार्ड किसने दिया? ऑस्ट्रेलिया के द्वारा दिया गया। लंदन की ही अगर हम बात करें तो लंदन में आपको रॉयल हाउस देखने को मिलता है और इस रॉयल हाउस के अंदर सबसे पहले किसने परफॉर्मेंस दी थी? लता मंगेशकर जी ने। किसने? लता मंगेशकर जी ने। अब लता मंगेशकर जी के नाम पे लता दीनानाथ अवार्ड जो है वो किसको दिया गया? इनकी सिस्टर आशा भोसले जी को इस अवार्ड से नवाजा गया है। ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पेपर में आपसे पूछा जाता है। ठीक है, चलो ये हो गई अवार्ड की बातें। अब बताइए, कहा जा रहा है सेंटोबा ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड, ये अवार्ड अभी हाल ही में किसको दिया गया? हम्म, London Bridge is down, yes, बताइए <laughs> इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा सोनम वांगचू। कौन है? सोनम वांगचू, नाम याद रखिएगा। और ये कहाँ से? लद्दाख से। अगला सवाल है, कहा जा रहा है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर अभी बेस्ट स्टेट का अवार्ड किसको गया है? तो ये अवार्ड गया है कर्नाटका को। इसके अंदर क्या होता है? इसके अंदर जो हमारी क्रॉप्स होती हैं उसको इंश्योरेंस कवर प्रोवाइड किया जाता है। अभी साढ़े आठ बजे जब मानसून पढ़ोगे ना तब आपको ये सब चीजें समझ में आएंगी। इंश्योरेंस कवर होता है खरीफ, राबी और जायद तीनों के लिए अलग होता है। एक्चुअली जायद नहीं, वो हॉर्टिकल्चर के लिए अलग से होता है। अगला, मैलकॉम एडिसेलिया अवार्ड 2023 किसको इस अवार्ड से नवाजा गया है? उत्साह पटनायक। कौन? पटनायक जी को। अगला, प्रवासी भारतीय सम्मान अभी हाल ही में किसको दिया गया? प्रवासी भारतीय दिवस इंदौर में मनाया गया। गोपू भैया आए हैं एमपी के अंदर, और ये कब होता है? नाइन्थ ऑफ जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। किसको अवार्ड दिया गया? राज सुब्रमण्यम।
करेक्ट। किसको मिला है? राज सुब्रमण्यम। अगला, business leader of the decade, business leader of the decade. Good morning भाई, क्लास का समय सात बजे है, इतनी देरी से क्लास में क्यों आते हो भाई? कुमार मंगलम बिरला, क्या है? कुमार मंगलम बिरला जी को ये अवार्ड दिया गया है। ओके, चलो, बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज है, लेकिन कोई हंसेगा नहीं, है ना? क्या मैम उसमें क्वेश्चन पूछा गया था और मेरा रॉन्ग हो गया। क्यों रॉन्ग हो गया? उसमें जापान मार्क करके आए हो। अरे यार ऐसे थोड़ी ना होता है, इतनी बार आपको चीजें पढ़ाई जाती हैं, इतनी बार आपको उसका रिवीजन कराते हैं, तो चीजें गलत नहीं होनी चाहिए। अभी कल के पेपर का एक या दो सवाल अगर हम छोड़ दें तो सारे के सारे क्वेश्चन अभी एक ही महीने के पढ़ाए हुए सवाल थे, है ना? तो थोड़ा सा स्टूडियस रहा करिए। सवाल, विच कोर्ट, इनमें से कौन सा ऐसा कोर्ट है जिसने कहा है to dissolve the marriage. Dissolve का मतलब डाइवोर्स, ठीक है, थोड़े भारी शब्द यहाँ लिखे हुए। To dissolve the marriage that have broken down irretrievably. आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कोच होगा। चलो इसको भी समझाते हैं। फिलहाल इसका आंसर क्या है? सुप्रीम कोर्ट इसका आंसर बनेगा, कोई हंसेगा नहीं। हम अब समझाते हैं कि हुआ क्या है। देखिए होता क्या है कि जो ये शादियां होती हैं, ये शादियां तो हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, अरेंज मैरिज भी होती है, लव मैरिज भी होती है, बट the thing is कि जब डाइवोर्स की सिचुएशन आती है, है ना, जब डाइवोर्स की सिचुएशन आती है बहुत सारे केसेस में, तो लोग डाइवोर्स के लिए क्या करते हैं, जो भी फैमिली कोर्ट है उसको अप्रोच किया जाता है, और फैमिली कोर्ट के अंदर क्या होता है, इनके डाइवोर्स के जो केसेस होते हैं उनको डील किया जाता है। डाइवोर्स के केसेस में क्या होता है, लोगों को समझाया जाता है कि अरे छोड़िए, चीजें सही हो जाएंगी, मतलब ये सब चीजें, ताकि शादी टूटे ना। ऑलराइट, तो डाइवोर्स के जो केसेस होते हैं वो फैमिली कोर्ट में डील किए जाते हैं। इनका डाइवोर्स होते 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 करीबन छह से लेके अट्ठारह महीने तक का समय लग ही जाता है। मैंने कहा था कोई हंसेगा नहीं, पहले ही बोला था ना। तो यहाँ पर क्या है, छह से लेके अट्ठारह महीने तक का जो समय है वो डाइवोर्स में लग जाता था। अब सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से एक अनाउंसमेंट किया है। क्या अनाउंसमेंट किया है? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमने अपने यहाँ पे पांच मेंबर की एक कमेटी बनाई है और इस कमेटी को हेड कौन कर रहे हैं, इस कमेटी को यहाँ पर किसके द्वारा हेड किया गया, एस के कौल के द्वारा इसको हेड किया गया। ठीक है, अब इस कमेटी ने कहा है कि अगर कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो कि डाइवोर्स चाहता है तो अब उसको डाइवोर्स के लिए इतना समय का इंतजार नहीं करना पड़ेगा, अब उसको डाइवोर्स तुरंत मिल जाएगा।
ठीक है, अब उसको डाइवोर्स तुरंत मिल जाएगा, लेकिन ये तुरंत डाइवोर्स उसको कहाँ मिलेगा? सुप्रीम कोर्ट के अंदर, फैमिली कोर्ट के अंदर नहीं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर उसको अब ये डाइवोर्स मिल जाएगा। कहने का मतलब ये है कि एक रहे गोलू और एक रही गोली, ठीक है, दोनों की शादी हो गई थी। अब शादी होने के बाद में ये कहाँ गए? डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में गए और इन्होंने बोला हमें डाइवोर्स कराना है एंड डाइवोर्स हो गया। ऐसा नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे इन्होंने कंडीशन लगाई है। कंडीशन ये लगाई गई है कि अगर आप फैमिली कोर्ट में जाते हैं तो इतना समय लगता है, तो आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में आ सकते हैं अगर आपको डाइवोर्स चाहिए। लेकिन कंडीशन अप्लाइड है। कंडीशन ये है कि अगर बहुत ही ज्यादा खराब सिचुएशन है, बहुत ही ज्यादा जरूरत है डाइवोर्स की, तभी सुप्रीम कोर्ट में आना, वरना मुंह मत दिखाना, ठीक है। तो इन्होंने कहा है कि अगर बहुत ही ज्यादा नीड है डाइवोर्स की, बहुत अर्जेंट है, तभी आप डाइवोर्स के लिए सुप्रीम कोर्ट में आइएगा, वरना मत आइएगा। अब आप कहेंगे कि मैम ये बताइए, ये जो केस है ये केस तो हाई कोर्ट तक ही सॉल्व हो जाना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट क्यों बीच में कूद रहा है? तो सुप्रीम कोर्ट के पास में एक आर्टिकल नंबर है, आर्टिकल नंबर 142। इस आर्टिकल के अंदर सुप्रीम कोर्ट किसी भी जगह का कैसा भी केस क्यों ना हो, उस केस के ऊपर जो यहाँ पर डिसीजन है वो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया जा सकता है। आर्टिकल नंबर 142 ये आपके पेपर के अंदर पूछा जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट के पास में जो शक्तियां हैं कि वो किसी भी कोर्ट के केस को डील कर सकते हैं, यहाँ पे अपने हिसाब से जजमेंट दे सकते हैं। ये पावर इनके पास में कौन से आर्टिकल में है? आर्टिकल नंबर 142 में है। अभी लेटेस्ट में इन्होंने आर्टिकल नंबर 142 का इस्तेमाल किसमें किया था? तो राजीव गांधी जी का जो केस था, राजीव गांधी जी का जो केस था जिसमें जिन लोगों को अरेस्ट किया गया था उनको फांसी होनी थी, उस केस के ऊपर भी सुनवाई इसी आर्टिकल के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने की थी। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पिंकी, करेक्ट, वेरी गुड, ये आपको याद रखना है। फाइन, आर्टिकल नंबर 142 के अंदर ऐसा किया जा सकता है। अब देखो खुशी देखो, गजब। सुनिए, अब यहाँ पे पहले हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की। आर्टिकल नंबर कितना हो जाएगा? 124 है। कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड कौन से आर्टिकल में आएगा? 129 में आएगा। अगर आपसे कहा जाता है जुडिशियल रिव्यू तो आर्टिकल नंबर 137 हो जाएगा। नेक्स्ट आएगा कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो एडवाइजरी बॉडी भी है, वो एडवाइस भी दे सकता है आर्टिकल नंबर 143 के अंदर। इसके अलावा पुट्टा स्वामी केस, ठीक है, इसके अलावा क्या है? पुट्टा स्वामी केस। ये पुट्टा स्वामी केस जो है ये 2016 में आता है, ये भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर आएगा राइट टू प्रिवेसी के लिए। किसके लिए? Right to privacy, article number 21। इसके बाद नेक्स्ट वाला केस आएगा मेनका गांधी केस। कौन सा? मेनका गांधी केस। ये उस समय की बात है जब इंडिया में इमरजेंसी लगी थी और इनको यूएस जाना था। उस समय पे ये जो केस है ये भी सुप्रीम कोर्ट में गया था और ये भी फंडामेंटल राइट से जुड़ा हुआ है।
अगला केस आपको देखने को मिलता है इंदिरा साहनी केस। कौन सा? इंदिरा साहनी केस। इंदिरा साहनी केस जो है ये किसके लिए है? रिजर्वेशन के लिए है। किसके लिए? रिजर्वेशन के लिए। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है? फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन होना चाहिए, इसके ऊपर रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए। बहुत पीटे जाओगे आशीष मौर्य। चलिए, तो ये कितना है? फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, लेकिन कुछ स्पेशल कंडीशंस में इसको इंक्रीज भी किया जा सकता है। Last but not the least, Kesavananda Bharati case. Kesavananda Bharati case मैंने आपको बताया था कि ये ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल के साथ में ही जुड़ा हुआ है। ये कहाँ पर होता है? केरला के अंदर। और इस केस के अंदर भी क्या हुआ था? कहा गया था कि preamble is the part of constitution, प्रस्तावना जो है वो हमारे संविधान का क्या है? आधार है या फिर उसका पार्ट है। समझ गए? ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, एक एक जो है वो आपसे पूछा गया है, ठीक है। अ, अ, जिन भी बच्चों का अभी मई में एग्जाम लगा हुआ है, एक चीज को हमेशा याद रखिएगा कि current affairs का क्लास आपका जिस दिन पेपर है उस दिन भी करके जाइए, मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी, क्योंकि यहाँ सिर्फ एक पॉइंट नहीं पढ़ते हो आप, कितने सारे पुराने पॉइंट आपने इतनी देर में पढ़ डाले, बताओ। नाइनटीन सेवेंटी थ्री का भी आपने पढ़ डाला, तो current affairs एक साल का ही आ रहा है, बट आपको रेगुलर क्लास में आना है, कोई भी एग्जाम क्यों ना हो। चलिए उसको देखो, हिमानी को कितनी खुश हो रही है, मस्त न्यूज थी मैम। चलो यहाँ पे अगली न्यूज की तरफ। हाँ जी, Swachh Bharat Mission Urban awarded the H U D C O award to which state. आप पहले ये H U D C O award, ये कौन सा अवार्ड होता है इनके बारे में जान लेते हैं भाई। ये अवार्ड जो है, ये अवार्ड दिया जाता है किसके द्वारा? मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग के द्वारा, ठीक है, या ministry of urban and housing के द्वारा, यानी कि पुरी जी। कौन? पुरी जी के द्वारा। अब ये जो यहाँ पे लिखा हुआ आपको नजर आ रहा है एच यू डी सी ओ, इसका मतलब क्या है? तो ये अवार्ड दिया जाएगा। आइए जान लेते हैं कि एक्चुअल में है क्या। स्वच्छ भारत अभियान हम सभी लोग जानते हैं कि ये स्वच्छ भारत अभियान या जो मिशन है इसकी शुरुआत होती है दो हज़ार चौदह में। ये स्वच्छ भारत मिशन किसके अंदर आएगा? मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग के अंदर इसको लॉन्च किया जाता है। ये कोई नया प्रोजेक्ट नहीं था या कोई ये नया मिशन नहीं था, पहले से निर्मल भारत के नाम से एक योजना चलती थी। निर्मल भारत के नाम से ऑलरेडी एक योजना चलती थी जिसका सिर्फ नाम बदल दिया गया और इसका नाम क्या रख दिया गया? स्वच्छ भारत अभियान के नाम से इसका नाम रखा गया है। अब ये जो नाम यहाँ पे चेंज किया गया, इसके बाद बोला गया कि इंडिया जो है वो पूरी तरीके से स्वच्छ हो चुका है। कब तक? दो हज़ार उन्नीस तक। अब यहाँ पे क्या हुआ, ये जो भी जगह है जिसने स्वच्छता की कैटेगरी में बहुत अच्छा काम किया है उसको ये अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। और ये अवार्ड गोज टू यूपी। ये अवार्ड किसको दिया गया है? इस अवार्ड से नवाजा गया है किसको? यूपी को ये अवार्ड दिया गया है। तो आइए जरा जानते हैं इस अवार्ड के बारे में। हाँ, सो तो यूपी को ये अवार्ड क्यों मिला भाई? दिमाग में आया होगा ना वाई यूपी? तो यूपी को ये अवार्ड इसलिए दिया गया है क्योंकि एक समय की बात है जब यूपी ने अपने यहाँ पर ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को, जो कि होता है क्या, फाउंडेशन डे ऑफ यूपी, क्या होता है ये फाउंडेशन डे होता है किसका, यूपी का। उस दिन पर इन्होंने स्वच्छ भारत अभियान के अंदर, स्वच्छ भारत अभियान के अंदर एक मिशन को लॉन्च किया था और वो मिशन क्या था, स्वच्छता या स्वच्छ विरासत। क्या था? स्वच्छ विरासत, जिसके अंदर यूपी में जितने भी मॉन्यूमेंट्स थे, जितनी भी हेरिटेज साइट्स थी, सबको क्या किया गया, क्लीन किया गया। अभी भी अगर आप देखेंगे तो जितने भी हेरिटेज साइट्स हैं सब जगह पे कुछ ना कुछ काम चलते ही रहता है। ओके, तो जितनी भी धरोहर है, जितनी भी हेरिटेज है, हर एक चीज को क्या किया गया, प्रॉपरली क्लीन किया गया और वहां पे इस प्रोजेक्ट को लागू किया गया था, जिसके चलते मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग ने इनको क्या दिया है, अवार्ड से नवाजा है। क्या किया है, मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग ने इनको अवार्ड से नवाजा है क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। चलो ठीक है, ये अवार्ड अनाउंसमेंट कहाँ पर होता है? तो ये अवार्ड अनाउंसमेंट दिल्ली के अंदर होता है। कौन से ईयर का दिया गया है? 2022, 2023 का ये अवार्ड है जो इनको यहाँ पर दिया जा रहा है। याद रखिएगा ये सारी बातें। अच्छा, अब इसमें एक अवार्ड और गया, वो अवार्ड गया है जम्मू एंड कश्मीर को। किसको गया है? जम्मू एंड कश्मीर को। हाँ भाई, ये कौन सी जगह है जिसने बता दिया उसकी लाइफ झिंगलाला? जल्दी बताओ ये कौन सी जगह है? ये जो आपको यहाँ पे ये टावर जैसा नजर आ रहा है, व्हाट इज दिस, क्या है ये? एक अवार्ड जम्मू एंड कश्मीर के नाम पे भी गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पीएम आवास योजना के अंदर लोगों को घर प्रोवाइड करने के लिए काफी अच्छी अच्छी जो स्कीम्स हैं या प्रोजेक्ट्स हैं उनको लॉन्च किया गया। इसलिए यहाँ पे क्या हुआ है, जम्मू एंड कश्मीर Bank को अवार्ड से नवाजा गया है। हाँ जी, कौन सी जगह है? लाल चौक है। ओ भाई, कहाँ रह गए यूपी वालों और लखनऊ वालों, कहाँ सो गए? ये लाल चौक नजर आ रही है तुमको? ये लखनऊ के अंदर चौक में जो घंटा घर है जिसके सामने बड़ा इमामबाड़ा है, ये वो जगह है। हे भगवान, चलो ये जम्मू एंड कश्मीर Bank को दूसरा अवार्ड दिया गया क्योंकि इन्होंने काफी ज्यादा फंडिंग की है, जिससे क्या हुआ है, हर एक व्यक्ति को घरों की सुविधाएं जो हैं वो पहुंचाई जा सकी हैं। तो इसके लिए यहाँ पे जम्मू कश्मीर Bank को भी अवार्ड से सम्मानित किया गया।
ऑलराइट, ये तो बात हो गई अवार्ड के बारे में। अब आइए जरा बात करते हैं यू टू डी वन, कुछ याद आ रहा है? ये क्या है? एक डेटा सेंटर बनाया गया है। कहाँ पर? यूपी के अंदर नोएडा में डेटा सेंटर को बनाया गया। अगर आपसे कहा जाता है स्वच्छता पखवाड़ा, क्या है स्वच्छता पखवाड़ा, ये कब चलाया गया था मिशन? तो 16 से लेके 30 अप्रैल के बीच में स्वच्छता पखवाड़ा भी चलाया गया था, ताकि जगह को क्या किया जा सके, क्लीन किया जा सके। अगला है तराई एलिफेंट रिजर्व, ये कहाँ मिलेगा? यूपी में। यूपी में टोटल अगर आप देखें और पूरे इंडिया में ही अगर आप देखें तो आप याद रखिएगा कितने आपको यहाँ पे एलिफेंट रिजर्व देखने को मिलेंगे। टोटल कितने हो जाएंगे यहाँ पे? 33। अमृत सरोवर यानी कि वेटलैंड्स जो होते हैं उनको बढ़ावा देने के लिए अमृत सरोवर बनाए गए। मैक्सिमम अमृत सरोवर यूपी के अंदर ही बनाए गए थे। अगला, अगला है वल्चर सेंटर। एशिया के अंदर जो गिद्ध पाए जाते हैं, जो वल्चर पाए जाते हैं, इनके लिए एक सेंटर जो है वो भी यूपी के अंदर ओपन किया जाएगा। जगह का नाम कमेंट बॉक्स के अंदर लिख के बताइए कि यूपी में कौन सी जगह है। महाराजगंज, वेरी गुड। कौन सी जगह है? महाराजगंज, जहां पे इसको ओपन किया जाएगा। चिकनकारी आर्ट फॉर्म कहाँ की फेमस है? तो ये भी आपको यूपी लखनऊ के अंदर सबसे ज्यादा फेमस चिकनकारी आर्ट फॉर्म मिलेगी। अच्छा, यहाँ पे ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपके mts के लास्ट वाले शिफ्ट के भी हैं, आपको मतलब बीच बीच में मिलते जाएंगे। चलिए, लखनऊ पैक्ट जो है ये किससे जुड़ा हुआ है? तो ये जुड़ा हुआ है 1916 से, जब आईएनसी और मुस्लिम लीग दोनों साथ में मिलकर काम करना शुरू करते हैं। अगला है हॉर्नबिल फेस्टिवल, ये कब मनाया जाता है और कहाँ मनाया जाता है? तो ये नागालैंड के अंदर होता है, 1 दिसंबर से लेकर 10 दिसंबर के बीच में सेलिब्रेट होता है। इटली की पीएम का नाम भी पूछा गया था, मिलोनी, आपको याद ही होगा, मिलोनी जी जो है वो यहाँ की कौन है? पीएम है। अगला है अर्थशास्त्र, किसके द्वारा लिखा गया? चाणक्य के द्वारा इसको लिखा गया है। अगला है सोमनाथ टेम्पल। सोमनाथ टेम्पल कहाँ मिलेगा? गुजरात के अंदर आपको ये देखने को मिलता है। पूछा गया था कि इसके ऊपर सबसे ज्यादा अटैक किसने किए थे? तो मोहम्मद गजनवी ने। ये क्वेश्चन याद आ रहा है? पन्ने अगर पलटोगे या क्लासेस में जाके देखोगे तो आई थिंक 4 या 5 दिन पहले सेम यही क्वेश्चन आपको पढ़ाया था। तो थिंक इज कि अगर आप रोज पढ़ेंगे तो ही आपका सिलेक्शन होगा। आप सोचो एक दिन पढ़ाई कर लोगे सिलेक्शन होगा, नॉट पॉसिबल। चलो भाई, एक फेस्टिवल मनाया गया। सवाल कहा जा रहा है कि अभी हाल ही में उड़ीसा के अंदर बिहान मेला जो है उसका आयोजन किया गया। आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का नाम बताना है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में इसका आयोजन किया गया है। तो आंसर क्या होगा? नयागढ़। कौन सा है? नयागढ़। ठीक है, mts के एनालिसिस एक टाइम पे बेटा आज शाम को आठ बजे होगी, फिक्स है टाइम, आज शाम को आठ बजे, ठीक है। चलिए ये फेस्टिवल के बारे में जानते हैं होता है, बहुत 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 ही इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है। देखो बिहान मेला में क्या होता है, इसके अंदर जो ये पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट मैंने आपको बताई है वहां पे इसका सेलिब्रेशन किया जाता है। इस सेलिब्रेशन को कौन सी ट्राइब करती है, तो यहाँ पे आपको एक यहाँ पे आपको एक ट्राइब देखने को मिलेगी जिसका नाम है ये और ये दोनों अलग हैं। ये मिलेगी एमपी के अंदर, ये मिलेगी कहाँ पे, उड़ीसा के अंदर। तो इस ट्राइब के द्वारा इस फेस्टिवल का आयोजन किया जाता है। भाई क्यों किया जाता है, तो इसका आयोजन इसलिए होता है कि इस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट के अंदर जितनी भी फसलें होती हैं, जितनी भी क्रॉप्स होती हैं, उनके जो बीज होते हैं उन बीजों को इकट्ठा किया जाता है। महिलाएं क्या करती हैं, उसको एक टोकरी में भरती हैं, अलग-अलग बीजों को रखती हैं और एक जगह पे जाके इन सभी बीजों को इकट्ठा करके रखा जाता है। इससे क्या होगा कि इन फ्यूचर मान लीजिए कभी अगर क्रॉप जो है वो खराब भी हो गई तो इनके पास में जो बीज हैं वो आपको रखे हुए देखने को मिलेंगे। तो इनका काम क्या होता है, जो वैरायटी ऑफ सीड्स हैं इन सबको ये क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं और कलेक्ट करने के बाद में उसे एक जगह पे ले जाके रखते हैं। सबसे बड़ा इसमें जो योगदान होता है वो महिलाओं का होता है, क्योंकि विमेन्स इसको कलेक्ट करती हैं और एक जगह पे इसको इकट्ठा करके रखा जाता है। Just like a seed bank, जैसे क्या होता है सीड Bank होता है, उसी तरीके से इनके द्वारा ये काम किया जाता है। ये किसके द्वारा ऑर्गेनाइज कराया जाता है, तो एक एनजीओ है निर्माण, इसके द्वारा इसका आयोजन किया जाता है, जिससे कि क्या होगा, जिससे कि कभी अगर क्रॉप खराब हो गई तो भी इनको कोई नुकसान नहीं होगा। तो 2019 से इसकी शुरुआत की गई है, ठीक है। कब से शुरुआत हुई है, 2019 से अभी हाल ही में इसकी शुरुआत की गई है, बहुत ज्यादा टाइम नहीं हो गया। अच्छा, सबसे ज्यादा फोकस ये कौन सी क्रॉप को करते हैं, मोटा अनाज, मिलेट्स। इसलिए ये आपके लिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि मिलेट आ गया है यहाँ पे, ठीक है। तो जितना भी मोटा अनाज होता है हर एक अनाज को यहाँ पे ये लोग इकट्ठा करके उसके जो सीड्स होते हैं उसको इकट्ठा करके रखते हैं। अभी हाल ही में मैंने आपको बताया था कि एक सीड Bank जो है वो बनाया गया है एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर। वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी थी, असोला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। अगर आपसे पूछा जाता है नॉर्थ ईस्ट के अंदर ये सीड Bank कहाँ पे मिलेगा, तो आपको नागालैंड और आसाम दोनों जगह पे सीड Bank जो है वो देखने को मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछा जाएगा कि दिव्य कला मेला 2023 इसका आयोजन कहाँ पे किया गया, आप बताओ ये कहाँ पर होगा फटाफट से। दिव्य कला मेला, हम्म बताएं, दिव्य कला मेला जगह का नाम बताना है जहां पे इसका आयोजन किया गया था। टन, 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 टन। बताओ बताओ, तब तक बिहू डांस देख लेते हैं, आसाम के अंदर होता है। श्रिम कहाँ हुआ था मेला, ये पंजाब के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया था।
मुंबई, करेक्ट। कहाँ आएगा ये? मुंबई के अंदर आएगा। और काला घोड़ा फेस्टिवल जो है वो भी आपको मुंबई के अंदर मिलेगा। सागर मेला कहाँ पे आया था या गंगा सागर मेला कहाँ आया था? तो ये वेस्ट बंगाल में आया था। स्नो फेस्टिवल अभी हाल ही में कहाँ पे मनाया गया? जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इसको सेलिब्रेट किया गया। 36 सूरज कुंड हैंडक्राफ्ट मेला ये कहाँ हुआ था? फरीदाबाद हरियाणा के अंदर इसका आयोजन किया गया। अगर आपसे पूछा जाता है सूरज कुंड मेला जो है इसमें थीम किसको रखा गया था, तो नॉर्थ ईस्ट को इसमें थीम रखा गया था। किसको? नॉर्थ ईस्ट को इसमें थीम रखा गया था। चलिए साइबर सिक्योरिटी सुनते हैं क्या हुआ है। तो साइबर सिक्योरिटी को बेहतर बनाने के लिए एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया है एक आईआईटी के द्वारा, ठीक है। अब उसमें होगा क्या वो जानते हैं। सवाल क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि साइबर सिक्योरिटी के लिए स्किल प्रोग्राम चलाया गया है। ये स्किल प्रोग्राम कौन से आईआईटी के द्वारा चलाया गया? तो वो आईआईटी कौन सी है? आईआईटी कानपुर, ठीक है, मद्रास नहीं है, कानपुर है, कानपुर है। ऑलराइट, आईआईटी बॉम्बे की अगर बात करोगे तो अभी आपको याद होगा शून्य मिशन कहाँ पे चला था? यूएसए के अंदर, तो वहां पे आईआईटी बॉम्बे ने पार्टिसिपेट किया था। आईआईटी मद्रास जो है ये अपना सेंटर खोलेगा कहाँ पे? जिंजीबार के अंदर, और इसका करेक्ट आंसर है आईआईटी कानपुर। आइए जरा बात करते हैं। अब जब हम स्किल इंडिया की बात करते हैं, है ना, तो स्किल इंडिया के लिए हमारे यहाँ पे क्या होता है, स्किल मिनिस्ट्री बनी हुई है, मिनिस्ट्री ऑफ स्किल बनी हुई है। किसके पास में ये मिनिस्ट्री है? तो ये मिनिस्ट्री हो जाएगी धर्मेंद्र प्रधान जी के पास में, जिनके पास में एजुकेशन मिनिस्ट्री भी है। ऑलराइट, अब क्या हो रहा है, अब आईआईटी कानपुर ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है। आईआईटी कानपुर ने कहा है कि जो सिक्योरिटी के या फिर साइबर सिक्योरिटी के जो इश्यूज होते हैं, उन साइबर सिक्योरिटी के इश्यूज को अब हम आईआईटी कानपुर के कैंपस में ही कैसे ट्रैक किया जाए उसका सोल्यूशन दे देंगे। ऑलराइट, क्योंकि देखो आईआईटी से अगर कोई स्टूडेंट इन फ्यूचर निकल के जाएगा तो ऑब्वियसली बात है कि वो बहुत सारी नई नई रिसर्च के ऊपर काम करेगा। जब वो रिसर्च के ऊपर काम करेगा तो मे बी उसके ऊपर साइबर सिक्योरिटी का जो खतरा है वो हमेशा रहता है। तो यहाँ पर क्या होगा कि हम अपने स्टूडेंट्स को कैंपस के अंदर ही क्या सिखा देंगे कि किस तरीके से आप साइबर सिक्योरिटी को मेंटेन कर सकते हो। इसके लिए इन्होंने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसका नाम है सी थ्री आई हब। क्या नाम है इसका? सी थ्री आई हब। और इस मिशन के अंदर क्या होगा, अलग-अलग मॉडल्स बनाए जाएंगे, अलग-अलग टूल्स बनाए जाएंगे, Technology का इस्तेमाल किया जाएगा, साइंस का इस्तेमाल होगा, रोबोट्स का इस्तेमाल होगा। इन सब के इस्तेमाल से हम क्या करेंगे, साइबर सिक्योरिटी को मेंटेन करेंगे। तो ये प्रोग्राम कहाँ आया है? ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है आईआईटी कानपुर के द्वारा। अच्छा, आईआईटी कानपुर क्यों इतना फोकस कर रहा है इस चीज के ऊपर? तो आईआईटी कानपुर इसलिए फोकस कर रहा है ताकि अगर कभी जरूरत पड़ती है तो हमारे पास में टाइमली वो चीज प्रिपेयर हो, हमें ये नहीं कि अब यहाँ पे मुसीबत आई है, जैसे तुम लोग करते हो, है ना, क्या होता है, पेपर आया, स्वाति रेड्डी करेक्ट, पेपर आया, अब पता है कि पेपर दस तारीख को है, अब एक तारीख से पढ़ना शुरू किया है, अब भैया एक तारीख से पढ़ के तुम कौन सा पेपर क्रैक कर लोगे, कुछ नहीं कर सकते तुम। तो इन्होंने कहा है कि हम टाइमली अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं कि इन फ्यूचर अगर कभी कुछ होता है तो हमारे पास में पहले से सोल्यूशन है। वाह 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 भाई, ताली वाली बजाओ, कितना दूर का सोचा है इन्होंने, समझ रहे हैं। तो ये अभी हाल ही में department of science and technology के साथ में मिलके इन्होंने इस चीज को लॉन्च किया है। चलिए सवाल, आर्टिफिशियल हार्ट ये अभी हाल ही में किसने बनाया? तो ये भी आईआईटी कानपुर के द्वारा इसको बनाया गया। जिंजीबार, जिंजीबार के अंदर किसका सेंटर खोला जाएगा? तो आईआईटी मद्रास का सेंटर खोला जाएगा। ताइवान के अंदर भी एक सेंटर खोला जाएगा और ताइवान के अंदर भी जो आईआईटी है उसका सेंटर एक खोला जाएगा। क्यों? क्योंकि ये जो बहुत ज्यादा साइक्लोन्स आते हैं, फ्लड्स आते हैं, इन सब की जानकारी के लिए इंडिया अपनी एक आईआईटी का सेंटर ताइवान में भी खोलेगा। डीआरडीओ ने अपना सेंटर अभी हाल ही में कहाँ पे खोलने के लिए बोला है? हैदराबाद के अंदर। कहाँ? हैदराबाद के अंदर। बेस्ट आईआईटी कौन सी हो जाएगी? आईआईटी मद्रास हो जाएगी। अगला है इस्टोनिया। इस्टोनिया के अंदर अभी हाल ही में नाटो ने एक एक्सरसाइज को कंडक्ट किया। जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर उसका आंसर बताओ, गलत नहीं आना चाहिए। और भैया सेशन को लाइक कर दिया करो, कितनी बार कहना पड़ता है। हाँ बताओ, नंबर ऑफ लाइक्स तो देखो, शर्म नहीं आ रही तुम्हें? एक बार जरा लाइक किया करिए सेशन को। हाँ जी, तो एक्सरसाइज का नाम बताओ जो अभी हाल ही में नाटो ने लॉन्च किया है। लॉक्ड शील्ड, करेक्ट। क्या नाम है? लॉक्ड शील्ड। इसको लॉन्च किया था कहाँ पे? एस्टोनिया की कैपिटल के अंदर। किसने लॉन्च किया था? नाटो ने लॉन्च किया था। ठीक है, चलो। Organisation the civil international international civil aviation organisation. चलो भैया बात करते हैं इनके बारे में। इंडिया ने कहा है कि आने वाले समय में इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन की जब बैठक हुआ करेगी तब हम भी उसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। तो अब आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि इंडिया जो है वो कब से पार्टिसिपेट करना शुरू करेगा? तो इंडिया यहाँ पे कब से पार्टिसिपेट करेगा? 2027 से। कब से? 2027 से इंडिया जो है वो पार्टिसिपेट करेगा। तो पहले तो यही जान लेते हैं इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, अरे आज तो मैंने बॉम्ब सवाल नहीं पूछा, एक बच्चा कह रहा था कि मैम आज से बॉम्ब सवाल नहीं, आज से पटाखा सवाल पूछिएगा। चलिए, तो आज का पटाखा सवाल जो है वो आपका ये है कि जो इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन है, जब इसको बनाया गया था तो कौन सी डील साइन हुई थी या कौन सा कन्वेंशन आया था? हम्म हम्म ठीक है, कोई बात नहीं, चाइना कुछ भी बोलता है, ताइवान आजकल अपने हिसाब से काम करता है, है ना, वो सिर्फ डरा सकता है। बताओ भैया, मॉन्ट्रियल कहते हैं, सोच लो सोच लो। तो इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन जो है, इस ऑर्गेनाइजेशन को बनाया जाता है 1944 में और इसका काम स्टार्ट होता है 1947 में। जब इसको बनाया गया था तो इसको शिकागो के अंदर बनाया गया था, इसीलिए इसका नाम शिकागो कन्वेंशन भी है। जो मैंने सवाल पूछा उसका आंसर ये है, इसका नाम शिकागो कन्वेंशन भी है। ठीक है, 24 नहीं 27 पे टिक लगा हुआ है बेटा, कहाँ 24 पे टिक लगा हुआ है? ओके, अगला पॉइंट, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मॉन्ट्रियल के अंदर इसका हेडक्वार्टर है, यानी कि कनाडा के अंदर आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। ये जो इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन है, इसका सिविल एविएशन डे कब मनाते हैं? 7 दिसंबर को मनाया जाता है। क्या करता है ये? तो जो एयर ट्रांसपोर्टेशन है, यानी कि जो फ्लाइट्स वगैरह जाती हैं, इनके लिए रूल्स एंड रेगुलेशन को बनाने का काम ये करता है। अब से क्या होगा? अब से जब भी इसकी बैठक हुआ करेगी 2027 के बाद, 2027 के बाद इंडिया जो है वो भी इसके अंदर पार्टिसिपेट करेगा। क्यों? क्यों भाई क्यों? व्हाट इज द रीजन? ऐसा क्यों होगा? तो ऐसा इसलिए होगा क्योंकि अब यहाँ पे लॉन्च किया जा रहा है CORSIA, international civil aviation organisation launch करने जा रहा है कोर्सिया। ये कोर्सिया क्या बला है यहाँ पे? कोर्सिया का मतलब है कार्बन ऑफ सेटिंग, यानी कि कार्बन का जो एमिशन होता है एयर ट्रांसपोर्टेशन से, उसको हम जीरो करना चाहते हैं। और जीरो करने के लिए इन्होंने अपना जो टारगेट रखा है, यानी कि कार्बन न्यूट्रल बनने का जो टारगेट रखा है वो 2050 रखा है। किसने? इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन ने। तो अब ये कह रहे हैं कि इंडिया भी आए हमारे साथ। भाई इंडिया तो आएगा ही आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि इंडिया ने भी तो अपना खुद का टारगेट रखा हुआ है ना, जीरो कार्बन एमिशन 2070, और ये कह रहे हैं 2050। तो इंडिया का टारगेट ये है और इनका टारगेट ये है, तो इसलिए अब क्या होगा, ये पार्टिसिपेट करेंगे। समझ गए हो? ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलो ये तो चलो यहाँ पे इसके बारे में बात हो गई कि क्या लॉन्च करने वाले हैं, कोर्सिया लॉन्च करेंगे, जिसमें ये क्या है, कार्बन ऑफसेट। अच्छा ये तो लॉन्च होगा, चलो फाइन ठीक है, लेकिन इसके अंदर टोटल मेंबर्स कितने हैं? टोटल मेंबर इसमें 193 है। टोटल मेंबर्स इसमें कितने हैं? 193 मेंबर्स आपको देखने को मिलेंगे, राइट। कल के mts में एक सवाल पूछा गया था कि Railway जो है वो पूरी तरीके से इलेक्ट्रिफाइड या फिर कार्बन एमिशन को जीरो कब तक करेगा। कल के पेपर में ये सवाल आया था, तो ये मैंने अभी आपको 2 दिन पहले ही पढ़ाया था।
ठीक, इसीलिए कहते हैं हर एक पॉइंट को ध्यान से सुना करो, ध्यान से लिखा करो कॉपी के अंदर, सिर्फ सुन के और ऐसे ही छोड़ देना इट्स नॉट गुड। ठीक है, चलिए बताइए, कैलाश टेम्पल, ये mts के सवाल हैं जो कि कल पूछे गए थे। बताइए कहा जा रहा है कैलाश टेम्पल ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? बताओ ये आपको कहाँ पर देखने को मिलता है? अब ये गलत मत कर देना, मेहरबानी होगी आपकी। चले इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कैलाश टेम्पल कहाँ आएगा? वाराणसी के अंदर आपको ये देखने को मिलता है। अगला है वुड्स डिस्पैच आपसे पूछा गया था। ये जो वुड्स डिस्पैच है, ये वुड्स डिस्पैच किसके लिए जुड़ा हुआ है? तो ये एजुकेशन के लिए क्या हो जाता है? मैग्ना कार्टा हो जाता है, दैट इज वुड्स डिस्पैच। अगला क्वेश्चन पूछा गया था वोटर्स डे के बारे में। वोटर्स डे कब हो जाएगा? तो ये फिफ्टींथ ऑफ जनवरी, क्योंकि 1950 में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बनता है। International solar alliance, international solar alliance का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? गुरुग्राम के अंदर है। किसके द्वारा बनाया गया? इंडिया एंड फ्रांस के द्वारा इसको बनाया गया। अगला है इंटरनेशनल टाइगर अलायंस, ये कहाँ से लॉन्च किया गया? बांदीपुर नेशनल पार्क से लॉन्च किया गया, कर्नाटका से। क्यों लॉन्च किया गया? प्रोजेक्ट टाइगर के 50 साल पूरे होने की खुशी में। ठीक, चले अगली न्यूज जो है वो एक एक्सरसाइज है, तो फटाफट से इसको वन लाइनर के फॉर्म में पढ़ लेंगे। सवाल कहा जा रहा है कि अभी हाल ही में सिंगापुर के अंदर इंडिया की तरफ से दो नेवल शिप गए हैं पार्टिसिपेट करने के लिए एक एक्सरसाइज में, और इस एक्सरसाइज का आयोजन जो है वो आसियान के देशों के द्वारा किया जा रहा है। सवाल में कहा जा रहा है कि इंडिया के कौन-कौन से आईएनएस हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है। इसका करेक्ट आंसर होगा दिस। पेपर जून में लगा है, कैसे तैयारी करूं? बेटा बहुत लेट नहीं हो गए हो आप ये पूछने के लिए। इसका आंसर होगा सतपुरा एंड दिल्ली। आइए सुनते हैं। आसियान, हम सभी लोग जानते हैं आसियान क्या है, एक ग्रुप है। आसियान के अंदर टोटल अगर आप देखेंगे तो कितने मेंबर्स आपको मिलते हैं? टोटल 10 मेंबर आपको इसके अंदर मिलते हैं। ये कब बना है? 1967 में बना है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जकार्ता के अंदर इसका हेडक्वार्टर आपको मिलता है। आसियान में आप देखोगे तो जितने भी ये साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज हैं, इंडोनेशिया, मलेशिया, सिंगापुर, ब्रूनी, ये सब के सब इसके मेंबर हैं, बट इंडिया इसका मेंबर नहीं है। ऑलराइट, अब क्या हुआ, आसियान ने अपने यहाँ पे सिंगापुर में एक एक्सरसाइज का आयोजन किया है और इसमें इंडिया को भी पार्टिसिपेट करने के लिए बुलाया है। एक्सरसाइज का नाम क्या है? एक्सरसाइज का नाम है एम 2023। क्या नाम है इसका? एम 2023 इसका नाम रखा गया है। अब ये जो एक्सरसाइज है, इसकी एक्सरसाइज को कंडक्ट करने के लिए इंडिया की तरफ से दो आईएनएस गए हैं। कितने आईएनएस गए हैं? दो आईएनएस गए हैं। एक है आईएनएस दिल्ली और एक है आईएनएस सतपुरा। इन दोनों को यहाँ पे भेजा गया है, समझ गए? अच्छा, अब इन दोनों को भेजा गया है तो ये तो पार्टिसिपेट करेंगे, बट कहाँ पे इसका आयोजन होगा?
हम्म कुछ याद आ रहा है? एक तो सिंगापुर के अंदर क्या है, चांगी एयरपोर्ट है, और उसी नाम से यहाँ पे आपको चांगी पोर्ट भी मिलता है। तो सिंगापुर के अंदर ये जो चांगी पोर्ट है यहाँ पे इसका आयोजन किया जाएगा। ये आयोजन कब से कब तक चलेगा? तो 2 मई से लेके 8 मई के बीच में इसका आयोजन किया जाएगा। नाम याद रखिएगा। अच्छा, ये तो एक्सरसाइज इनकी शुरू हो जाएगी 2 तारीख से, लेकिन इन्होंने कहा है कि हम अपनी एक्सरसाइज को साउथ चाइना सी तक लेकर जाएंगे। कहने का मतलब ये है कि आयोजन तो सिंगापुर में करेंगे, लेकिन ये जो नेवल शिप वगैरह है ना, इन सबको कहाँ तक लेके जाएंगे? साउथ चाइना सी तक। मतलब चाइना को डिस्टर्ब किए बिना मानना नहीं चाहते हैं, तो ये जाएंगे कहाँ तक? साउथ चाइना सी तक इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया जाएगा। तो दैट इज इंपॉर्टेंट कि इंडिया की कौन कौन सी यहाँ पे नेवल शिप जा रही है। इंडिया को लीड कौन कर रहा है? गुरचरण सिंह जी। इंडिया को लीड कौन करेंगे? गुरचरण सिंह जी इंडिया को इस एक्सरसाइज के अंदर लीड करेंगे। नाम ये है, आसियान की एक्सरसाइज है, सिंगापुर के अंदर इसका आयोजन किया जाएगा। कहाँ तक जाएगी? साउथ चाइना सी तक ये एक्सरसाइज कंडक्ट की जाएगी। ऑलराइट, चलिए ये आप यहाँ पे देख सकते हो, this is a exercise. Okay, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। इसी के साथ में एक और एक्सरसाइज भी है जो आपको देखने को मिलती है। वो एक्सरसाइज कौन सी है? अग्नि दमन 23। ये दूसरी एक्सरसाइज है, ध्यान दीजिएगा। क्या नाम है? अग्नि दमन। ये एक्सरसाइज भी स्टार्ट हो रही है 2023 के अंदर ही। क्या है भैया इस एक्सरसाइज के अंदर? तो ये एक्सरसाइज लॉन्च की गई है किसके द्वारा? किसके द्वारा ये एक्सरसाइज आएगी? हम्म बताओ। अग्नि दमन, तो पहली चीज तो इसके नाम से ही पता चल रहा है, जो कई बार आपने देखा होगा कि कई बार आग लग जाती है, है ना, बहुत सारी जगह ऐसी होती है जहाँ पे आग लग जाती है, तो उससे हम किस तरीके से सेफ रह सकते हैं उसके लिए अग्नि दमन एक्सरसाइज जो है इसको लॉन्च किया गया। ये अग्नि दमन एक्सरसाइज कहाँ पे हो रही है? साउथ कमांड पे इसका आयोजन किया जा रहा है। साउथ कमांड कहाँ पे? पुणे के अंदर इसका आयोजन किया गया। कहाँ? पुणे के अंदर। ये इंडिया की डोमेस्टिक एक्सरसाइज है, कोई दूसरी कंट्री इसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर रही है। ये इंडिया की डोमेस्टिक एक्सरसाइज है, ठीक है, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। फाइन, चलो तो ये हो गया दोनों एक्सरसाइजेस के बारे में। कुछ इस तरीके से ये लोग अपनी ट्रेनिंग कर रहे हैं कि कैसे यहाँ पे आग को बुझाने का काम किया जा सकता है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा का पूरा साउथ कमांड जो इसके अंदर पार्टिसिपेट कर रहा है। फाइन, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, ये भी वन लाइनर के ही फॉर्म में आएगा, आपसे पूछा जाएगा। Guinness book of world record बना है, किसका बना है? सवाल कहा जा रहा है कि ये बताइए, अभी हाल ही में हेमकोश जो है इसको Guinness book of world record के अंदर रखा गया है। आपको बताना है कि अभी हाल ही में जो रिकॉर्ड है ये रिकॉर्ड गिनीज बुक के अंदर आया है, तो इसके लिए ये अवार्ड गया किसको है?
दो तीन नाम लिखे हैं, एक तो आसाम लिखा है, एक जयंत बरुआ लिखा है, एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा है। क्या बनेगा इसका आंसर? इसका आंसर बनेगा जयंत बरुआ। ठीक है, ये इसका आंसर है। आइए समझते हैं कि है क्या। आप लोगों ने सुना होगा एक डे मनाते हैं बिलियर्स डे। ये डे मनाया जाता है फोर्थ ऑफ जनवरी को, यानी कि जो बच्चे ऐसे होते हैं जो देख नहीं सकते या फिर जो लोग ऐसे होते हैं जिनको कुछ ना कुछ विजुअल प्रॉब्लम होती है, तो उनके लिए क्या होता है, एक अलग से बुक्स वगैरह बनाई जाती हैं जिसमें डॉट डॉट के हिसाब से चीजों को अरेंज किया जाता है। तो उसके लिए डे होता है दैट इज बिलियर्स डे। ये जो बिलियर्स डे होता है इसी के लिए आसाम में एक डिक्शनरी बनाई गई है। एक डिक्शनरी बनाई गई किसके लिए? जो लोग विजुअली इम्पेयर्ड हैं, मतलब जो लोग देख नहीं सकते उनके लिए एक डिक्शनरी बनाई गई है। ये डिक्शनरी का नाम क्या है? हेमकोश। ये कितनी भाषाओं में है? दो भाषाओं में है। एक तो आसाम की लैंग्वेज यानी कि आसामीज है, दूसरी लैंग्वेज कौन सी है? इंग्लिश भाषा। इन दोनों लैंग्वेजेस में ये जो डिक्शनरी है इसको लॉन्च किया गया था। ये डिक्शनरी जो है इसको सबसे पहले यानी कि इसका जो फर्स्ट एडिशन आया था वो 1919 में ही आ गया था, समझ रहे हैं। लेकिन धीरे धीरे करके इसका एडिशन फिर बीच में रुक गया और उसके बाद में अभी प्रेजेंट टाइम में इसका, इस डिक्शनरी का फिफ्टींथ एडिशन जो है वो आपको देखने को मिलेगा। मतलब अब जो नेक्स्ट एडिशन आएगा वो फिफ्टींथ एडिशन है किसका? इस डिक्शनरी का, जिसको लॉन्च किया जाएगा। इसकी शुरुआत किसने की थी? हेमचंद्र बरुआ के द्वारा। हेमचंद्र बरुआ जी जो थे इनके द्वारा इस डिक्शनरी की शुरुआत की जाती है। अब ये अवार्ड रिसीव किसने किया है? तो जयंत बरुआ जी ने इस रिकॉर्ड के लिए जो ट्रॉफी थी उसको रिसीव किया है, ये आप याद रखिएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, कौन सी लैंग्वेजेस में है आपसे पूछा जा सकता है। Guinness book of world record जो है उसके अंदर इसको शामिल किया गया है। क्यों शामिल किया गया है? एक तो ये दो भाषाओं में है, दूसरा ये एक ऐसी डिक्शनरी है जिसका इस्तेमाल ऑल ओवर द वर्ल्ड के अंदर भी किया जाता है क्योंकि इसके अंदर इंग्लिश लैंग्वेज को भी मेंशन किया गया है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट डिक्शनरी है जिसको वर्ल्ड रिकॉर्ड के अंदर अभी शामिल किया गया। ठीक है, ऐसे ही अगर हम वर्ल्ड रिकॉर्ड की बात करते हैं, है ना, तो ये याद रखिएगा वर्ल्ड रिकॉर्ड में अभी हाल ही में राउरकेला स्टेडियम जो है इसको भी गिनीज बुक के अंदर शामिल किया गया। अगर हम लैंग्वेजेस की बात करते हैं, उसको देखो आज सीएसके का मैच है, उसका सारा कंसंट्रेशन सीएसके के ऊपर है। गजब ही है भैया, यहाँ दुनिया दाव पे लगी हुई है, तुमको सीएसके की पड़ी है। अगला, आसाम के अंदर आप देखेंगे तो आपको बोडो लैंग्वेज देखने को मिलेगी, मराठी लैंग्वेज। अब जो जो अभी न्यूज में थे उनकी बात करेंगे, किसकी हो जाएगी? महाराष्ट्र की। गुजराती लैंग्वेज किसकी होगी? गुजरात की। कोंकणी भाषा किसकी होगी? गोवा की। इसके अलावा अगर हम असमीज लैंग्वेज की बात करते हैं तो ज्ञानपीठ अवार्ड 36 वाला असमीज लैंग्वेज में ही दिया गया है। नेक्स्ट पॉइंट जो आएगा वो होगा आपका इंग्लिश लैंग्वेज। नॉर्थ ईस्ट में अगर आप देखेंगे तो मेजरली हर स्टेट के अंदर ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो आपको इंग्लिश ही देखने को मिलती है, ठीक है। फिर आ जाएगी आपकी कन्नड़ भाषा, किसकी है? कर्नाटका की है। पंजाबी लैंग्वेज पंजाब की है। हिंदी भाषा के आधार पर हरियाणा को अलग करके बनाया गया था। और भाषा के आधार पर बनने वाला सबसे पहला राज्य कौन सा हो जाएगा? तेलुगु भाषा, आंध्र प्रदेश। कौन सा? आंध्र प्रदेश, ठीक है। इतने याद रखिएगा, कहीं से भी कोई भी पेपर में आपके सवाल बनेगा। चलिए, ये कौन है भाई? इनका अपॉइंटमेंट हुआ है, आइए इनके बारे में जानते हैं, फिर चलते हैं वन लाइनर न्यूज की तरफ। पैराग्वे के अंदर अभी हाल ही में नए नए राष्ट्रपति का अपॉइंटमेंट किया गया है, इनका नाम क्या है आपको ये बताना है। तो इनका नाम क्या हो जाएगा? सेंटियागो पेना। हम्म, यही नाम है इनका। चलिए देखते हैं, सेंटियागो पेना, इनको पैराग्वे के अंदर अभी हाल ही में नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है। इनकी पॉलिटिकल पार्टी का नाम क्या है? कोलोराडो पॉलिटिकल पार्टी, ये इनकी पार्टी है। ये पैराग्वे कहाँ पे मिलेगा? साउथ अमेरिका के अंदर इसकी लोकेशन है। ये लैंड लॉक्ड है। क्या ये लैंड लॉक्ड है? तो कौन कौन से देशों के बीच में आपको इसकी लोकेशन मिलती है? तो अर्जेंटीना, ब्राजील और बोलिविया। क्या है? अर्जेंटीना, ब्राजील एंड बोलिविया, इनके बीच में आपको इसकी लोकेशन देखने को मिलती है। आपसे पेपर में ये नाम कतई नहीं पूछा जाएगा, आपसे पेपर में इसकी लोकेशन पूछी जाएगी। चलिए नेक्स्ट आते हैं इसकी कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल, कैपिटल क्या हो जाएगी? असुनसियन। क्या हो जाएगी? असुनसियन, ये इसकी कैपिटल हो जाएगी। यहाँ की अगर आपसे पूछा जाता है कि जो लैंग्वेज बोली जाती है तो यहाँ पे स्पेनिश लैंग्वेज जो है वो भी बोली जाती है, ठीक है। यहाँ पे स्पेनिश भाषा जो है इसको भी बोला जाता है, फाइन। तो ये याद रखना कि कहाँ पे इसकी लोकेशन है। चलिए बताइए, हम्म, कैनल, इनका सेकेंड टर्म अभी हाल ही में कौन सी कंट्री के अंदर स्टार्ट हुआ है? Name the country, name the country, country कौन सी हो जाएगी? तो यहाँ पे क्यूबा आपको देखने को मिलेगा, इनका सेकेंड टर्म यहाँ पे स्टार्ट हुआ है। अगला, शेख मंसूर बिन जायद अल नहयान, इनका अपॉइंटमेंट अभी हाल ही में, कैसा नाम है, हम्म, <laughs> बताओ इनका अपॉइंटमेंट कहाँ पे हुआ? तो ये बने हैं वाइस प्रेसिडेंट, कहाँ पे? यूएई के अंदर। अगला है राम सहाय प्रसाद यादव, इनका अपॉइंटमेंट कहाँ हुआ है? तो as a vice president of Nepal. अगला रामचंद्र पजवाल, इनका अपॉइंटमेंट एज अ प्रेसिडेंट, एज अ प्रेसिडेंट, कहाँ पे? नेपाल के अंदर। नेक्स्ट, हाँ, पुष्प कमल दहल, कुछ याद आ रहा है ये नाम? पृथ्वीराज भैया, चौधरी मोहित भैया, आज स्पेशल क्लास इस क्लास के जस्ट बाद में है, साढ़े आठ बजे, ठीक है। हाँ जी बताएं, इनका appointment as a PM of Nepal. आखिरी वाला शेख अहमद नवाब अल सबा, इनका appointment PM of Kuwait, PM of Kuwait, ठीक है। चलिए वन लाइनर current affairs की शुरुआत करते हैं। पारसी लेडी, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट, सुनो पेंटिंग के ऊपर सवाल आया है, है ना। हमने वर्ली पेंटिंग पढ़ी है, फाट पेंटिंग है, पटचित्र है, ये सारी पेंटिंग्स पढ़ी है, लेकिन एक पेंटिंग है जिसका नाम क्या है? पारसी लेडी। पहले देख लो, फोटो देख लो, फोटो फोटो दिखाई देख रही है सबको, फोटो दिखाई दे रही है। This is a Parsi lady. अभी है क्या, एक समय की बात है, रवि वर्मा जी, कौन थे? रवि वर्मा जी। ये जो रवि वर्मा जी का मैंने आपके लिए नाम लिखा हुआ है, ये बहुत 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 पुराना नाम है। 1848 में इनका जन्म होता है, ठीक है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपनी एक पेंटिंग को बनाना शुरू किया था। किस टाइम पे? जब इंडिया के अंदर ब्रिटिश एरा चलता है, उस टाइम पे इन्होंने एक पेंटिंग को बनाना शुरू किया। इन्होंने ये जो पेंटिंग बनानी शुरू की थी, इसकी खास बात क्या थी? इसकी खास बात यहाँ पर ये थी कि इन्होंने एक लेडी की पेंटिंग बनाई थी, लेकिन कंडीशन अप्लाइड ये हो गई कि ये पूरी ना हो सकी, ठीक है। ये जो पेंटिंग बनाई गई थी ये पूरी ना हो सकी, क्यों? क्योंकि इनकी डेथ हो गई 1906 में। अब ये जो पेंटिंग यहाँ पे बनाई जा रही थी, इस पेंटिंग के लिए एक बहुत ही ज्यादा फेमस नाम आता है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इनके साथ में, रवि वर्मा जी के साथ में और कौन से ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने काम किया था? उनका नाम बता दो, आज तो जान जाए बेटा तुमको। हम्म, बताना तो उनका नाम क्या था, उनका नाम जल्दी से लिख के बताओ कि उनका नाम क्या था। और इन्होंने, रवि वर्मा जी ने उनको पैसे भी दिए थे और उस पैसे का इस्तेमाल करते हुए एक मूवी भी आई थी। हाँ, उस पैसे का इस्तेमाल करते हुए एक मूवी भी आई थी। नो नो नो, गलत, सोचो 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 क्या नाम था। उस पैसे का इस्तेमाल करते हुए इंडिया में सबसे पहली जो मूवी बनी थी वो थी हरिचंद्र। कुछ याद आ रहा है? इस मूवी को बनाया गया था उसी पैसे का इस्तेमाल करके। तो इनकी जो पेंटिंग उस समय पे ये बना रहे थे, अब जाके उसको क्या किया जाएगा, पब्लिक के लिए ओपन किया जाएगा, क्योंकि ये उस समय पे पूरी नहीं हो पाई थी। तो ये याद रखिएगा, यहाँ पे नाम क्या है, राजा रवि वर्मा। पेंटिंग का नाम क्या है, पारसी लेडी। अब ये लोगों के लिए ओपन की जाएगी। अभी भी नाम नहीं याद आ रहा है, सोचो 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 नाम क्या होगा। हाँ किसी ने बताया, दादा साहेब फाल्के, प्रियंका, वेरी गुड। अरे यार ये मूवी जब आ रही है तो ऑब्वियस सी बात है इस मूवी को किसने बनाया था? दादा साहब फाल्के ने बनाया था, तो ऑब्वियस सी बात है नाम किसका आएगा? अरे भाई दादा साहब फाल्के। अगला बताइए, लिप्जिंग बुक प्राइज अभी हाल ही में किसको दिया गया? तो लिप्जिंग बुक प्राइज मारिया स्टेपेनोवा को दिया गया है। ये कहाँ की है ऑथर? तो ये रशिया की ऑथर हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी फोटो, इनके नाम पे ये अवार्ड दिया गया है। किताब का नाम क्या हो जाएगा? इन मेमोरी ऑफ मेमोरी। बड़ी अच्छी किताब है भाई, <laughs> नाम आसान है ना, इन मेमोरी ऑफ मेमोरी। ये इनकी नॉवेल है जिसके लिए इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। इनका जो नाम है वो बुकर प्राइज 2021 के लिए भी नॉमिनेट किया गया था, ऑल्दो इनको अभी तक बुकर प्राइज नहीं मिला। बुकर प्राइज अभी हाल ही में जिसको मिला है वो कौन है? शेहान जी। कहाँ से? श्रीलंका से। इनकी किताब का नाम क्या हो जाएगा? The seven moons of, the seven moons of, कुछ याद है? ऐसा कुछ किताब का नाम था, मलाई अल्मेडा, मलाई अल्मेडा ये किताब थी जिसको अभी हाल ही में बुकर प्राइज दिया गया है। अगला one liner, world tuna day कब मनाया जाता है? तो ये सेकेंड ऑफ मे को मनाया जाता है। अगर हम फर्स्ट मे की बात करेंगे तो लेबर डे है, महाराष्ट्र डे है और गुजरात डे है। बट सेकेंड डे क्या होता है? टूना डे होता है। ये टूना फिश जो है ये इंडिया के अंदर लक्षद्वीप के एरिया में पाई जाती है। बहुत कॉस्टली फिश होती है। इसको जापान ये सब जो कंट्रीज है ना, ये कंट्रीज अपने यहाँ पे एज अ सी फूड इसको खाते हैं। बहुत ही ज्यादा इसको एक्सपोर्ट किया जाता है इंडिया के कोस्टल एरिया से और ये बहुत महंगी भी बिकती है, मतलब करोड़ों में इसका प्राइस लगता है। ठीक, क्यों? वो इसलिए क्योंकि इसके अंदर प्रोटीन बहुत ज्यादा होता है, ओमेगा थ्री बहुत ज्यादा होता है, विटामिन आप देखेंगे तो हर तरीके का विटामिन आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा, इसीलिए इसका जो दिन है वो भी सेलिब्रेट किया जाता है। पहली बार कब शुरू हुआ? 2016 में पहली बार सेकेंड ऑफ मे को ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। अगला एंड आई थिंक ये लास्ट नहीं, अच्छा इसके बाद Sports का भी क्वेश्चन है। 56th annual general meeting of the board of the directors of Asian development, कहा जा रहा है कि इंडिया की तरफ से कौन पार्टिसिपेट करेगा? तो एडीबी Bank जो है जिसका हेडक्वार्टर मनीला के अंदर है, ये अपने यहाँ पे 56 नंबर की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की जो मीटिंग है उसका आयोजन करेंगे। कहाँ पे करेंगे? साउथ कोरिया के अंदर इसको होस्ट किया जाएगा। तो यहाँ पे इंडिया की तरफ से कौन जाएंगी? निर्मला सीतारमन जी जाएंगी। यानी कि निर्मला सीतारमन जी जो हैं वो गई हुई हैं 2 तारीख से लेके 5 मई तक। कहाँ? साउथ कोरिया की यात्रा पे। साउथ कोरिया के अंदर सियोल जो कि क्या है, कैपिटल है, यहाँ पे एडीबी Bank अपनी एक बैठक का आयोजन करने जा रहा है। तो ये बैठक का आयोजन जब होगा तो देखेंगे क्या निकल के आता है। कौन सा एयरपोर्ट है?
इंचियोन एयरपोर्ट, जहां पे ये उतरी, कहाँ? साउथ कोरिया के अंदर, ठीक है। जब भी हम एडीबी Bank बोलेंगे, कब बना? 1966। अभी हाल ही में मैक्सिमम फंडिंग इन्होंने किसको दी है? पाकिस्तान को। किसको दी है मैक्सिमम फंडिंग? अभी हाल ही में पाकिस्तान को इन्होंने मैक्सिमम फंडिंग दी थी। चलिए last but not the least, gold medal जीता गया है शूट गन वर्ल्ड कप के अंदर, जो कि कहाँ? इजिप्ट के अंदर हो रहा है। आपको बताना है कि इंडिया की तरफ से कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जिन्होंने यहाँ पर मेडल जीता है। तो पहला नाम हो जाएगा मिराज, दूसरा नाम हो जाएगा गैनमेट। आइए जानते हैं, सुनिएगा। तो क्या हो रहा है? शॉटगन वर्ल्ड कप चल रहा है, यानी कि शूटिंग के अंदर शॉटगन वर्ल्ड कप हो रहा है, जिसमें इंडिया ने जीता है क्या? गोल्ड मेडल। क्या जीता है? Gold medal. कौन कौन से खिलाड़ी हैं? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मिराज एंड गनमत। ये कहाँ पर हो रहा है? तो ये कायरो में हो रहा है। कायरो किसकी कैपिटल है? इजिप्ट की कैपिटल है। किसकी है? इजिप्ट की कैपिटल है। कौन सी नदी के किनारे मिलेगा? तो ये आपको नाइल रिवर के किनारे कायरो की लोकेशन देखने को मिलती है, जिसे कहा जाता है गिफ्ट ऑफ नाइल। कौन सी टीम को हराया है? मैक्सिको। कल बैडमिंटन पढ़ा था, आज शूटिंग है, ठीक है। अब ये मत कहने लगना मैम विराट कोहली वाली न्यूज नहीं पढ़ाई। चलो, तो ये था अपना आज का सेशन। उम्मीद करेंगे कि आपने हर एक पॉइंट को लिखा होगा, समझा होगा। सेशन के लिंक को एक बार इसे लाइक मार दीजिएगा। इसके अलावा आपके जो पेड बैचेस हैं, अगर कोई भी बच्चा ऐसा है जो आने वाले एग्जाम्स के लिए सिर्फ जीएस पढ़ना चाहता है, तो आपका बैच 8 तारीख से स्टार्ट हो रहा है। इसका अमाउंट कितना है? 1299 इसका अमाउंट है, जिसके ऊपर आप KRATI10 कोड यूज करेंगे तो ये अमाउंट 10% कम हो जाएगा, ठीक है। ये वो बैच है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ अगर आप जीएस पढ़ना चाहते हैं तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं किसी भी एग्जाम के लिए, एनी एग्जामिनेशन, ठीक है। चलो, ये आज की पीडीएफ में आपको मिल जाएगा। साथ में ये है होमवर्क, मेहरबानी करके आंसर किया करिए कमेंट बॉक्स के अंदर। आपको पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी? कृति current affairs ऑफिशियल, यहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और अब आपसे हम मिलेंगे कितने बजे? 8:30 बजे। ये टॉपिक आज है अपना, हम्म, हम्म, हाँ यही टॉपिक अपना आज लगा हुआ है फ्री क्लासेस के अंदर। फटाफट से टाइम पे क्लास में पहुंचिएगा, ताकि आपके लिए ये एक डेमो क्लासेस हैं, आप इनको देखो और अगर आपको लगता है कि यस आप कहीं पीछे लैक कर रहे हो, कहीं कुछ चीज़ें हैं जो आपकी छूट रही हैं, तो आप ओनली जीएस के पेड बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि आपका स्टार्ट होगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं आप लोगों से। हम्म। हाँ ज़रूरी होती है जितेंद्र, यस ज़रूरी होती है। चलो तो मिलते हैं अभी आप लोगों से 8:30 बजे। अपना टी कॉफी लेके फटाफट से क्लास में पहुंचिए। Till then bye bye and take care.